नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आज फिर से हम चर्चा करेंगे स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 का पेपर हम एनालिसिस करेंगे। ये एग्जाम हुआ था अभी 6/1/2020 को और भर्ती थी 2018 की, और पेपर फर्स्ट को हम डेली रिवाइज करते आ रहे हैं। फिर हम बात करें जो ये पेपर है ये Group -B का है। अभी पहले हमने जीके का ग्रुप ए का पेपर सोल्यूशन कर लिया। आज हम देखेंगे कि Group -B के अंदर किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं और हमें किस प्रकार के प्रश्न देखने चाहिए और पढ़ने चाहिए। देखिए, बस हमारा एक उद्देश्य है कि पुराने पेपरों के माध्यम से हम देख सकेंगे कि कौन सा प्रश्न पूछा गया और कौन सा नहीं पूछा गया है, और किस प्रकार से हम जो पीछे थोड़ा सा <clears throat> पेपर देखे हमने किस प्रकार के, आगामी पेपर किस प्रकार से होंगे, इस प्रकार देखते देखिए, पहले पेपरों की हमने चर्चा की तो वो पेपर थोड़े हम बात करें तो थोड़े सरल थे। उसके बाद में 2016 2018 के बाद में थोड़ा थोड़ा इसमें लेवल जो हाई होने लगा है। तो उसी प्रकार से आपको पढ़ना है जिस प्रकार से 2018 और 2022 के पेपर पूछे गए हैं। ठीक है, अच्छे तरीके से पढ़ना है। बाकी आप इन पेपरों का रिवीजन कर लो, हो सकता है यहाँ से प्रश्न आपको कोई देखिए सेम प्रश्न नहीं आता है, लेकिन जो प्रश्न आता है उस प्रश्न से रिलेटेड अगर आप टॉपिक पढ़ लेते हो तो वहां से प्रश्न आता है तो आपका गलत नहीं होगा, बस इतना होता है। तो बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ गुप्त काल में रचा गया था। अब बात आ रही है गुप्त काल, तो गुप्त काल आपका टॉपिक है, उसमें जितनी भी रचनाएं हैं एक पेज पर लिख लीजिए और अच्छे तरीके से उसका रट्टाफिकेशन कर लो, एक प्रश्न पक्का हो जाएगा। बृहत कथा, काव्य मीमांसा, अमरकोश और दूसरा है स्वप्नवासवदत्ता। तो इसमें देखें बृहत कथा किसका है। बृहत कथा की हम बात करें ये गुणाढ्य का है। किसका है? गुणाढ्य का क्या है, ये ग्रंथ है। काव्य मीमांसा किसका है? ये है भी अपने कवि राजशेखर का, जो कि प्रचलित और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। फिर हम बात करेंगे ये अमरकोश है, ये अमरकोश ग्रंथ है, ये किसका है भी? ये है भी अमर सिंह का। किसका है भी? अमर सिंह का ग्रंथ है। फिर स्वप्न वासवदत्ता ग्रंथ किसका है भी? ये है महाकवि माघ का। किसका है भी? महाकवि माघ का ये ग्रंथ है। अब चारों ग्रंथ आपको याद हो जाने चाहिए। बृहत कथा पूछा जाए गुणाढ्य का है, राजशेखर का है काव्य मीमांसा, अमरकोश अमर सिंह का है, और ये हम बात करें तो संस्कृत का विश्वकोश भी इसे अमरकोश को कहा जाता है, या इसे लिंगानुशासन के नाम से भी जाना जाता है। ये अमर सिंह की कृति है। फिर स्वप्न वासवदत्ता ये महाकवि माघ की है। अब मैं थोड़े से आपको बता देता हूँ जो भी गुप्त काल के ग्रंथ हैं आपसे पूछा जाए। देखिए एक तो है देवी चंद्रगुप्त, आपसे पूछा जाता है कि देवी चंद्रगुप्त।
एक आ गया देवी चंद्रगुप्त, दो नंबर हम बात करेंगे मुद्रा राक्षस, ये किसके हैं भी? मुद्रा राक्षस, ये भी बहुत बार पूछे जाते हैं। तीसरा हम बात करें अभिसारिका, कौन सा? अभिसारिका ग्रंथ और अभिसारिका वंचित ग्रंथ, ये सारे के सारे किसके हैं? विशाख दत्त के हैं। आपसे पूछा जाए तो ये सारे के सारे देवी चंद्रगुप्त हैं, मुद्रा राक्षस हैं और अभी अभिसारिका वंचित, ये गुरु सारे के सारे किसके हैं? विशाख दत्त के ग्रंथ है। दो नंबर मैं बात करूं जैसे काव्यादर्श है, ये भी पूछा जाता है, काव्यादर्श ग्रंथ है। और मैं बात करूं दस कुमार चरित्र, दस कुमार चरित्र, ये ग्रंथ किसके हैं भी? ये ग्रंथ है भी दंडिन के। किसके है भी? दंडिन के ग्रंथ है जो गुप्त काल में लिखे गए थे, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो एक पूछा जाता है पंचतंत्र, कौन सा? पंचतंत्र इतनी बार पूछा गया एग्जाम में, बार बार पूछा जाता है। पंचतंत्र की बात करूं तो ये विष्णु शर्मा का है। किनका है? विष्णु शर्मा का है और ये गुप्तकालीन है। पंचतंत्र याद कर लेना, ठीक है। एक पूछा जाता है अभी अपने नीतिसार, कौन सा? नीतिसार ग्रंथ किसका है अभी? नीतिसार ग्रंथ पूछा जाए तो ये है भी कामदंक का। किसका? कामदंक का ये ग्रंथ है नीतिसार, ठीक है। एक हितोपदेश ये पूछा जाए, हितोपदेश ग्रंथ किसका है अभी? हितोपदेश ग्रंथ है नारायण पंडित का। किसका? नारायण जी पंडित का ग्रंथ है हितोपदेश, ठीक है। उसके बाद में मैं बात करूं और ग्रंथ आपको बता देता हूं, जैसे चंद्र व्याकरण, चंद्र की व्याकरण, तो ये ग्रंथ किसका है अभी? चंद्र व्याकरण का ग्रंथ है। ये किसका है? चंद्र गोमिन का, चंद्र गोमिन का ग्रंथ है। ये सारे गुप्तकालीन है अभी, लिख लेना चाहिए आप। उसके बाद में कामसूत्र, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है अभी, कामसूत्र, कामसूत्र ग्रंथ किसका है? कामसूत्र की बात करेंगे, ये है वात्स, वात्स्यायन का। किसका? वात्स्यायन का ये ग्रंथ है कामसूत्र। फिर मैं बात करूं अगला, तो ये लगभग आ चुके हैं, एक भाई एक रह गया मृच्छकटिकम, ये इंपॉर्टेंट है, मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम ग्रंथ भी ये इंपॉर्टेंट है, ये रह जाता हमारा भी। मिट्टी की खिलौना गाड़ी इस मृच्छकटिकम का अर्थ होता है और ये ग्रंथ है हमारा शूद्रक का। ये तो शूद्रक जी को भूल ही गए हम। तो मृच्छकटिकम मिट्टी की खिलौना गाड़ी ग्रंथ है शूद्रक का। तो ये थोड़े से भाई ग्रंथ मैंने बताए हैं, बाकी आप इधर उधर से और मिलती हैं तो पढ़ लेना। अगला प्रश्न देखिए, प्राचीन भारत का कालखंड जिसमें मंडल कूपों या घेरदार कुओं का सबसे पहले उल्लेख मिलता है, तो ये मिलता है अभी मौर्य काल के अंदर, ठीक है। तो प्राचीन भारत में कालखंड के अंदर जिसमें मंडल कूपों यानी घेरदार कुओं का सबसे पहले उल्लेख मिला वो मौर्य काल के अंदर मिला था।
आगे देखिए भी, नालंदा महाविहार के संबंध में अधोलिखित कथन विचार कीजिए। सबसे पहले हम नालंदा विश्वविद्यालय की बात करें तो नालंदा विश्वविद्यालय वर्तमान में पटना बिहार के अंदर है। कहाँ पे है? पटना बिहार के अंदर है। अब आपसे पूछा जाए जो नालंदा विश्वविद्यालय है, ये जो बौद्ध धर्म की शाखाएँ थी, उस बौद्ध धर्म की शाखाओं के अंदर कौन से शाखा थी जिसके छात्र पढ़ते थे इसके अंदर, ये पूछा जा सकता है। कौन से? तो इसमें जो महायान शाखा थी, कौन सी महायान शाखा थी, वो छात्र पढ़ते थे इसके अंदर। नहीं, वो हीनयान, थोड़े सॉरी गलती होगी, हीनयान जो शाखा थी उसके छात्र पढ़ते थे, ठीक है। फिर हम बात करें इस नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की, तो ये संस्थापक थे कुमार गुप्त फर्स्ट। कुमार गुप्त फर्स्ट इसके संस्थापक थे, ठीक है। उसके बाद में अब देखिए प्रश्न की, इसने कहा कि हवेन सिंह के अनुसार, हवेन सिंह की बात करें तो ये चीनी यात्री था। कौन था? चीनी यात्री के अनुसार कुमार गुप्त प्रथम द्वारा महावीर की स्थापना की गई। बिल्कुल कथन सही है। जब ये आए थे हवेन सोंग और चीनी यात्री, इनके साथ में एक इत सिंह भी था, दोनों इस नालंदा विश्वविद्यालय में आए। इन्होंने यहाँ पे चीजें खोजी, देखा किस प्रकार के जो शिक्षा का क्षेत्र है ये। यह माना जाता है कि महावीर बख्तियार खिलजी के द्वारा नष्ट कर दिया गया था, ये भी कथन सही है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है कि हो सकता है आगामी एग्जाम में कि नालंदा विश्वविद्यालय का जो नष्ट करने का कारण है वो कौन है, तो महावीर बख्तियार खिलजी, नाम याद रख लेना भी, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। अब देखो इसी फर्स्ट ग्रेड के अंदर एक साहित्यक 2022 में प्रश्न क्या पूछा गया कि नालंदा महाविहार जो विश्वविद्यालय है इसकी निम्न में से कौन सा एक कुलपति नहीं है, आचार्य नहीं है, ठीक है। तो मैं सारे आचार्य आपको बता देता हूं। देखिए एक आचार्य था सीलभद्र, जो मेन था यानी प्रमुख आचार्य था वो सीलभद्र था, ठीक है, ये हमें ज्यादा याद है। लेकिन उसने क्या दिए, अलग चार और दिए, धर्मपाल दे दिया एक तो, ठीक है, ये भी इसके अंदर है, धर्मपाल भी है। फिर हम बात करें चंद्रपाल भी है, ये भी आचार्य थे यहाँ पे, चंद्रपाल है। एक है गुणमती, कौन थे अभी गुणमती, ये भी यहाँ के आचार्य थे। एक थे स्थिरमती, कौन है स्थिरमती, ठीक है, स्थिरमती, चंद्रपाल, धर्मपाल, गुणमती, स्थिरमती, ये भी यहाँ के आचार्य थे इस नालंदा विश्वविद्यालय के, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा बताया है, तो अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा वो ए और बी दोनों सत्य हो जाएंगे। देखिए भी, शैलेंद्र वंश के किस राजा को श्रेय प्राप्त है कि उसने कालसन मंदिर का निर्माण करवाया। देखिए शैलेंद्र वंश के बारे में हमने नहीं पढ़ा है, लेकिन इधर उधर से ये प्रश्न डाल ही देते हैं। लेकिन ये जो आरबीएससी की बुकें हैं ना, वहां पे इस प्रकार के ये टॉपिक है, वहां से चक्के उठा के डाल देते हैं। तो शैलेंद्र वंश के किस राजा को श्रेय प्राप्त है कि उसने कालसन मंदिर का निर्माण करवाया, वो था भी पनंगकर्ण, ये भी था शैलेंद्र वंश का एक शासक था, राजा था, पनंगकर्ण ने कालसन मंदिर का निर्माण करवाया। फिर चार नंबर प्रश्न देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के दौरान निम्न विद्रोह स्थलों को विद्रोह फैलने के अनुसार कालानुक्रमिक रूप से, ये देखिए एक आरपीएससी का एक बहुत अच्छा मुझे लगता है कि ये जिस प्रकार सिलेबस देते हैं उसी प्रकार क्वेश्चन डालते हैं, कि ऐसा नहीं है कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आलतू फालतू क्वेश्चन उठा के दे दिए जाते हैं। जितना सिलेबस होता है उसमें से चालीस परसेंट ही सिलेबस में से नहीं देते हैं वो। लेकिन आरपीएससी का एक इतना है कि जो सिलेबस है उसमें से प्रश्न बनाते हैं, लेकिन एक ऐसा प्रश्न बनाते हैं पूरे टॉपिक से कि पूरा टॉपिक क्लियर हो जाता है। अब इसने ये बनाया कि अठारह सौ सत्तावन के विप्लव का जो विद्रोह हुआ था उसमें इसने कालक्रम बता दिया भी कौन कौन सा कब हुआ था। अब देखिए मेरठ के अंदर हम बात करेंगे तो 28 मई को हुआ था, मेरठ के अंदर हुआ था 31 मई को, सॉरी। तो देखिए इसमें हम बात करें 10 मई है अभी, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से इस क्रांति का आगाज होता है अभी, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का मेरठ से। उसके बाद देखिए हम बरेली, बरेली के अंदर बात करें हम, बरेली में जो हुआ था वो हुआ था जून अठारह सौ सत्तावन को, यानी जून में इसकी डेट फिक्स नहीं है, और इसमें यहाँ पे खान बहादुर खान था। फिर झांसी के अंदर हम बात करें चार जून को, चार जून अठारह सौ सत्तावन को झांसी के अंदर यहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ने इसका नेतृत्व जो विद्रोह किया था। कोटा के अंदर अपने राजस्थान की हम बात करें तो पंद्रह अक्टूबर को, पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। इसमें हमें बताना है कि कौन सा कथन सही है, तो ए, बी और सी, डी ये बिल्कुल सही हो जाएगा। पहले मेरठ, फिर बरेली के अंदर, फिर झांसी, फिर कोटा के अंदर, ठीक है। तो ए बी सी डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। कोटा के अंदर जो क्रांति हुई थी पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, तो उसमें जो नेतृत्व किया था वो जयदयाल और मेहराब खान ने किया था। लेकिन यहाँ पे जो मृत्यु हुई थी एक तो मेजर बर्टन की, जो अंग्रेज अधिकारी थे मेजर बर्टन, और इसके पुत्र समेत एक सेडलर व्यक्ति था, तो इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई यहाँ पे। ब्रिटिश शासक के दौरान रुड़की में तकनीकी महाविद्यालय की स्थापना कब हुई? ये अठारह सौ सैंतालीस के अंदर हुई थी, अठारह सौ सैंतालीस के अंदर हुई थी। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक कौन, सदस्य कौन थे? हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक थे, हम बात करें इसकी स्थापना चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा की गई थी। एक तो ये थे संस्थापक चंद्रशेखर आज़ाद। और हम बात करें आगे इसमें आंसर की बात करूं तो सात नंबर की बात करूं, सात नंबर प्रश्न की, तो इसमें चार नंबर यानी ए, बी और डी हो जाएगा। इसमें देखिए तो इनके साथ थे चंद्र, किनके द्वारा, चंद्रशेखर आज़ाद द्वारा वैसे इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ से? ये दिल्ली से की थी इन्होंने। दिल्ली में फिरोज शाह कोटला मैदान में 1928 के अंदर ये स्थापना की थी, ठीक है। कब? जब काकोरी रेल डकैती 9 अगस्त 1925 के आरोप में जब इनके साथियों, इनके साथी थे एक तो राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह, रोशन सिंह और कुछ जिन्हें क्या हुई, फांसी की सजा हुई। तो इसके पश्चात उत्तर भाग की सभी जो क्रांतिकारी पार्टियां थी उनको मिलाकर इन्होंने एक जो बनाया था association, Hindustan socialist republic association की स्थापना सितंबर, ये डेट भी महीना भी याद कर लेना, सितंबर 1928 के अंदर दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान के अंदर इसकी स्थापना गठन किया था। ठीक है, ये भी थोड़ा याद रखना। इनके साथ थे सचिंद्र नाथ सान्याल और राम प्रसाद बिस्मिल जो इनके साथी भी थी। ठीक है, तो ये इसका आंसर की बात करेंगे तो चार नंबर इसका आंसर हो जाएगा ए, बी और डी। निम्न में से कौन सा कथन राजा राम मोहन राय के विषय में सत्य नहीं है? इनमें से सत्य नहीं है, एक प्रश्न पक्का आएगा अभी। इन्होंने the precept of Jesus the guide to peace and happiness शीर्षक से एक पुस्तक प्रकाशित की, ये बिल्कुल सही है भी। तो ये लिखी कब थी? 1820 के अंदर राजा राम मोहन राय द्वारा। उन्होंने the precept of Jesus the guide to peace and happiness शीर्षक से एक पुस्तक प्रकाशित की 1820 में, बिल्कुल सही है। इन्होंने इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की, इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की। फिर हम बात करेंगे इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना आपको पता है कब की थी? 1800, आत्मीय सभा की स्थापना 1815 के अंदर की थी। और इन्होंने फारसी में तुहफल उल मुहावी दीन नाम से एक पुस्तक प्रकाशित की, ये भी सही है। तो इसमें जो हम बात करें तो कथन कौन सा गलत होगा, इसने पूछा कि सत्य गलत, सत्य हम बात करें सत्य नहीं है तो इसमें दो नंबर सत्य बिल्कुल नहीं है, ये सही है, एक नंबर सही है इनका और तीन नंबर सही है और चार नंबर सही है। ठीक है, और हम बात करें फिर राजा राम मोहन राय जी का जन्म की हम बात करें तो इनका जन्म 22 मई सत्रह सौ बहत्तर को होता है और इनके जो पिता थे उनका नाम है रमाकांत जी और माता का नाम है तारिणी देवी। इसी के साथ हम बात करें इनका जन्म 22 मई सत्रह सौ बहत्तर को हुगली जिले के एक राधानगर स्थान पर इनका जन्म होता है। राजा राम मोहन राय और इनके बारे में एक आत्मीय सभा की स्थापना की गई थी, वो याद रखना है आपको 1815 के अंदर। ठीक है, और बाकी आपको पता है। और मूर्ति पूजा की आलोचना की थी उन्होंने, ये भी थोड़ा याद रखना है। आगे प्रश्न देखिए, तो ये प्रश्न था कि हमारा कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत में इंग्लैंड के प्रचलित नमूनों पर अध्यापक प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना सिफारिश की गई थी। यानी अध्यापक जितने भी प्रशिक्षण संस्थान थे उनके लिए एक कुछ आयोग बनाए गए थे भारत में इंग्लैंड प्रचलित नमूनों पर आधारित शिक्षा से संबंधित है। देखिए एक तो थोड़ा सा हंटर आयोग की हम चर्चा करेंगे, इसका आंसर की हम बात करेंगे जो था इस जो हमें प्रश्न पूछना है उसका आंसर तो हो जाएगा हमारा तीन नंबर, कौन सा? वुड डिस्पेच, कौन सा? वुड डिस्पेच। लेकिन हम बात करें हंटर आयोग की, हंटर आयोग क्यों लाया गया था? हंटर आयोग लाया गया था 29 अक्टूबर 1919 को। उन्नीस उनतीस अक्टूबर 1919 को हंटर आयोग लाया गया। जब आपको पता है कि पंजाब के अंदर एक जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को हत्याकांड हुआ जिसमें लगभग लोग मारे गए बहुत ज़्यादा। इसकी जांच के लिए इस हंटर आयोग को लाया गया। लॉर्ड विलियम हंटर का ने इन्होंने नेतृत्व किया था। उनतीस अक्टूबर 1919 को इस हंटर आयोग को लाया गया। तो ये भी याद रखना है। एक आपसे पूछा जाए हंटर कमीशन, तो वो अठारह में तैयार हुआ था हंटर कमीशन। फिर आपसे एक शब्द दिया हुआ है सेडलर आयोग क्या है। सेडलर आयोग की हम बात करें तो ब्रिटिश सरकार द्वारा ये 1917 के अंदर बनाया गया था, जिसमें मुख्य कारण था कि जो भी कलकत्ता विश्वविद्यालय है उसकी समस्या का पता लगाने के लिए ये सेडलर आयोग लाया गया था। इसके आयोग के अध्यक्ष थे एम ई सेडलर, इतना याद रखना है। फिर एक है रेले आयोग, ये 1902 के अंदर आया। 1902 के अंदर रेले आयोग का गठन किया गया, सर थॉमस रेले के तहत ये एक रेले आयोग किया गया। इसमें क्या किया गया भी, जब भारतीय हम बात करें लॉर्ड कर्जन के निर्देशों के आधारित उन्होंने कहा भी जितने भी विश्वविद्यालय वो हमारे नियंत्रण में किस प्रकार लिए जाए, तो भारत के विश्वविद्यालय की स्थिति का अध्ययन करने के लिए इन रेले आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, तो ये थोड़ा सा डाटा आपको याद रखना है क्योंकि ये पूछ लिए जाते हैं। फिर देखिए नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक अभिकथन ए और दूसरा कारण है। भक्ति संतों ने आम जनता के मध्य अपनी शिक्षाओं का प्रसार करने के लिए प्रमुख क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग किया, क्या ये बिल्कुल सही है? दिल्ली सुल्तानों तथा मुगल शासकों ने फारसी को अपनी कार्यशील भाषा बनाया था। इसके आंसर की हम बात करेंगे तो इसमें ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, यह इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अभी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश रेसिडेंट एजेंट कौन था? अभी अठारह सौ सत्तावन के में उदयपुर में ब्रिटिश रेजिडेंट जो था उसका एजेंट कौन था? तो वो था अभी कैप्टन सावर्स। कौन था? कैप्टन सावर्स। ये कोटा के अंदर था अभी, ईडन जयपुर के अंदर था, और सर जॉन लॉरेंस ये बताओ कहाँ पे था? निम्न में से किस समाचार पत्र के साथ विजय सिंह पथिक का नाम जुड़ा हुआ है? अभी विजय सिंह पथिक का नाम जुड़ा हुआ है राजस्थान केसरी हो जाएगा। ठीक है, औरंगजेब के काल के लेखकों तथा उनकी रचनाओं का कौन सा सुमेलित नहीं है? औरंगजेब के काल की ये रचनाएं हैं अभी मिर, मिर्जा मुहम्मद काजिम आलमगीरनामा और मोहम्मद साकी की है खुलासा तवारीख, भीमसेन की है नुस्खा ए दिल खुशा और ईश्वरदास नागर की है फतुहात ए आलमगिरी। तो ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दो नंबर।
इसने पूछा कि जो औरंगज़ेब है उसके काल के लेखक और उनकी रचनाओं कौन सी सम्मिलित नहीं है, तो इसमें सम्मिलित नहीं होगी ये। मिर्जा मोहम्मद काजिम की है आलमगीर नामा, ये पूछा जाता है अभी आलमगीर नामा पुस्तक किसकी है? मिर्जा मोहम्मद काजिम की। फिर भीमसेन की है नुस्खा ए दिल खुशा, ठीक है, और ईश्वर दास नागर की है फतुहाल ए आलमगिरी। तो ये तीनों याद रखनी है, भी पूछा जा सकता है। शिवाजी के प्रशासन में पंडित राव द्वारा संभाले जाने वाले मामले थे भी। शिवाजी के प्रशासन में पंडित राव द्वारा संभाले जाने वाले प्रशासन थे दान तथा धर्म संबंधी मामले संभालता था ये पंडित राव। फिर देखिए मुगल उद्यानों को सहसूचित करती है और सूची सेकंड करती है भी शासकों को जिनके शासन में उद्यान बनवाए गए थे। देखिए भी कौन कौन सा उद्यान किसके शासन में बनाया गया था। तो प्रश्न नंबर हमारा है पंद्रह, पंद्रह नंबर प्रश्न है हमारा, ठीक है। देखिए आराम शाह, आराम बाग आगरा के अंदर है और बाबर के द्वारा बनाया गया था, बिल्कुल सही है। निशांत बाग श्रीनगर में है अकबर के द्वारा, ये गलत है। शालीमार बाग लाहौर के अंदर शाहजहां के द्वारा बनाया गया। पिंजौर बाग पंचकुला के अंदर है औरंगजेब के द्वारा बनाया गया। तो इसके अंदर हम बात करें जो निशांत बाग श्रीनगर है ये शाहजहां के द्वारा बनाया गया था, शाहजहां के द्वारा ये बनाया गया था। और शालीमार बाग लाहौर के अंदर शाहजहां के द्वारा बनाया गया था। बाबर के द्वारा आराम बाग आगरा के अंदर बनाया गया था। और फिर हम बात करें एक शालीमार बाग लाहौर में, एक शालीमार बाग श्रीनगर में, ये दोनों शाहजहां के अंदर बनाए गए थे। फिर है पिंजौर का बाग, ये औरंगजेब के द्वारा बनाया गया था। फिर एक है चश्मा ए शाही बाग, ये भी शाहजहां के द्वारा बनाए गए थे। तो इसका आंसर हम बात करेंगे दो नंबर हो जाएगा। आगे देखिए भी अब आ चुके हैं भी निम्न में से अनुक्रम में एक गलत संख्या दी गई है, गलत संख्या बताइए। भी ये गलत संख्या आप चुन लेना, कॉपी पेन लेके अच्छे तरीके से कर लेना। तो इसका आंसर मैं बता देता हूँ, इसका आंसर है 140 होगी गलत संख्या। फिर देखिए भी अगला प्रश्न है, एक कॉलोनी में नोकिया, सोनी, मोटोरोला नामक तीन ब्रांड के मोबाइल प्रयुक्त किए जाते हैं। सत्तर परिवार केवल एक ब्रांड का प्रयोग में है, सैंतालीस परिवार ठीक दो ब्रांड का प्रयोग करते हैं और आठ परिवार तीन ब्रांड का प्रयोग लेते हैं। यह माना गया कि प्रत्येक परिवार कम से कम इन तीनों ब्रांड में से कम से कम एक प्रयोग में लेता है। कितने परिवार ऐसे हैं जो तीनों ब्रांड का प्रयोग में नहीं लेते हैं? तो इसका जवाब मैं बता देता हूं, बाकी आप कर लेना। सत्रह नंबर का ये हो जाएगा अभी एक सौ सत्रह। कितने परिवार है? एक सौ सत्रह परिवार है जो तीनों ब्रांड का प्रयोग भी नहीं करते हैं। वो कह रहे हैं हम तीनों ब्रांड नहीं चलाएंगे, नया लाएंगे सैमसंग का। यदि किसी एक कूट भाषा में, तो इसका भी मैं बता देता हूँ अठारह नंबर का चौहत्तर हो जाएगा इसका कूट भाषा। उन्नीस नंबर का आंसर हो जाएगा अभी चार, और बीस नंबर का आंसर हो जाएगा अभी दो, इक्कीस नंबर देखिए, इक्कीस नंबर का आंसर मैं बता देता हूँ। पाई चार्ट दिया हुआ है, इस प्रकार का एक प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में आ रहा है, एक भी नहीं छूटा है। ये सरल सा प्रश्न है अभी, ठीक है। इसके आंसर की बात करेंगे तो जितना 360 डिग्री है उसमें से ये भाग देना एक इक्कीस का हो जाएगा अभी एक, इक्कीस का हो जाएगा एक, चालीस आ जाएगा अभी इसका। फिर बाईस नंबर का बता देता हूँ, दो नंबर हो जाएगा तीन बटा दो। फिर मैं तेईस की बात करूँ तो तेईस का हो जाएगा एक नंबर, चौबीस का हो जाएगा अपने एक नंबर, बाकी भाई मैथ कर लेना आप। पच्चीस का हो जाएगा दो नंबर, ठीक है। फिर देखिए हिंदी का आ गए हैं, इनमें से किस विकल्प में संधि सही है? इनमें से किस विकल्प में संधि सही है? तो ये हो जाएगा अभी दो नंबर, एक प्लस एक क्या होता है? एक एक संधि, और इसमें कौन सी संधि है अभी? वृद्धि संधि हो जाएगी अभी, दो मात्राओं वाली वृद्धि संधि। तो भाई इसमें एक प्लस एक क्या होता है? एक एक होता है, ठीक है। बाकी ये देखो, ये पहले भी आ चुका है, ये पहले वाले 2016 के अंदर जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, ठीक है, ये भी पूछा गया था, ये दोनों आए थे उसके अंदर। आगे देखिए, मैं थोड़ा सा इसका आपको उदाहरण भी बता देता हूँ। तो इसके आंसर की बात करेंगे, ये दो नंबर हो जाएगा, ठीक है, सही दो नंबर हो जाएगा। आगे देखिए, आगे बात करते हैं सत्ताईस नंबर, निम्नलिखित में से किस शब्द में कार प्रत्यय नहीं है? कार प्रत्यय नहीं है, वो हो जाएगा निराकार के अंदर, इसके अंदर कार प्रत्यय नहीं है। आगे देखिए, सुकृति का विलोम शब्द क्या होगा? सुकृति का विलोम शब्द होगा दुष्कृति, क्या हो जाएगा? दुष्कृति हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द अशुद्ध है? कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो पृष्ठभूमि, क्या होगा? पृष्ठभूमि असंगत है। इनमें से किस विकल्प में एडजर्न का समानार्थक हिंदी शब्द है? तो इसका आंसर क्या होगा? स्थगित करना, ठीक है। आगे इंग्लिश के आगे भी, अब यहां से स्टार्ट करते हैं हम फिर। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की साक्षरता दर क्या है? तो राजस्थान की साक्षरता दर के हम बारे बात करेंगे तो छियासठ पॉइंट एक एक प्रतिशत है। आगे देखिए भी, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 18 अगस्त से 20 अगस्त 2028 तक आयोजित हुआ। यह किस देश में आयोजित हुआ था? ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन, तो ये आयोजित हुआ था अपने मॉरिशस के अंदर। किसके अंदर? मॉरिशस के अंदर आयोजित हुआ था।
राजस्थान में महिला सशक्तिकरण हेतु मुख्यमंत्री सात सूत्रीय कार्यक्रम में निम्न में से क्या शामिल है? ये देखो फिर 2016 के अंदर था, फिर उसके बाद में ये रिपीट हो चुका है वापस। तो इसके अंदर शामिल थे सात सूत्रीय जो मांगी थी, सात सूत्रीय कार्यक्रम है उसके अंदर शामिल की हम बात करेंगे। तो इसमें देखिए चार नंबर आंसर है ए बी, यानी सारी थी इसमें। शिशु मृत्यु दर में कमी, जनसंख्या स्थिरीकरण, बाल विवाह की रोकथाम, छात्रों का स्कूल में कम से कम दस कक्षा दस तक ठहराव। तो चार नंबर इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, अभी आगे बात करते हैं अगला प्रश्न। ये भी करंट का है, हम इसको छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। ये 2022 का है। भारत के प्रधानमंत्री ने हाल ही में घोषणा की कि भारत 2022 तक अंतरिक्ष में मानव युक्त मिशन भेजेगा। इस अभियान का नाम क्या है? तो इस अभियान का नाम क्या 2022 में भेजा तो हो सकता है दोबारा रिपीट हो सकता है। इससे संबंधित आगे कोई प्रश्न है तो वो पूछा जा सकता है। तो ये गगनयान, ठीक है। फिर ये छोड़ देते हैं हम, इसको भी छोड़ देते हैं। अगला देखिए, ये देखिए बावन जी हीलियम है क्या शतक अच्छी हीलियम में मोलों की संख्या क्या है? इसकी हम बात करें तो मोलों की संख्या क्या है? तेरह होती है, ठीक है। जब एक निश्चित द्रव्यमान का पिंड एक ऊंचाई से स्वतंत्र रूप से गिरता है तो क्या होता है? जब एक निश्चित द्रव्यमान का पिंड एक ऊंचाई से स्वतंत्र रूप से गिरता है तो इसकी स्थितिज ऊर्जा घटती है और गतिज ऊर्जा जो है बढ़ती है। नीचे दी गई वस्तुओं में से किसी गतिज ऊर्जा सर्वाधिक है, गतिज ऊर्जा सर्वाधिक है, सर्वाधिक है। इसमें हम बात करें तो द्रव्यमान दो मीटर और चाल तीन वेग, ठीक है। किसी आहार श्रृंखला में प्रत्येक स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थों की औसत मात्रा जो कि उपभोक्ता अगले स्तर तक पहुंचती है, इसके आंसर की बात करूंगा दस प्रतिशत। मानव कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है ये तो पता ही है आपको, छियालीस, तेईस तेईस जोड़े होते हैं और छियालीस गुणसूत्र तेईस दो जोड़े। भारतीय संविधान में अंगीकृत वेस्टमिंस्टर मॉडल संबंध है भी, ये देखो एक प्रकार के भारतीय संविधान से एक प्रश्न आता ही आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा संसदीय प्रणाली से। वे तीन आधार जिन पर संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन आपात उद्घोषणा की जाती है में शामिल नहीं है। कौन सा शामिल नहीं है? आंतरिक अशांति, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह है। इसके अंदर शामिल नहीं अपने आंतरिक अशांति, युद्ध के अंदर है और बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह है। संघ की मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किस किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो ये होती है भाई लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला देखिए, संसद में राजस्थान से कितने सदस्य चुने जाते हैं? संसद से राजस्थान के कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो भाई पैंतीस सदस्य चुने जाते हैं। पच्चीस तो हो गए भाई लोकसभा के और दस हो गए राज्यसभा के।
न्यायाधीशों की नियुक्ति की कोलेजियम प्रणाली का आरंभ किस वर्ष से किया गया? कोलेजियम जो प्रणाली है उसको कब से प्रारंभ किया गया न्यायाधीशों की नियुक्ति की? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस जिले की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे छोटी है? जैसलमेर सबसे बड़ी है, बीकानेर, बाड़मेर, गंगानगर, इसमें सबसे छोटी हो जाएगी बीकानेर की, ठीक है। कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से किस जिले में ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु नहीं पाई जाती है? देखिए ए डब्ल्यू जल प्रकार की जो जलवायु है बांसवाड़ा, झालावाड़, डूंगरपुर, बूंदी, किन जिलों में नहीं, एक जिले में नहीं पाई गई है, वो है भी चार नंबर बूंदी के अंदर। बांसवाड़ा ए आई आपको पता है ए डब्ल्यू दक्षिण राजस्थान में बांसवाड़ा, झालावाड़, डूंगरपुर क्षेत्र में पाई जाती है। राजस्थान में जिलों में जनसंख्या घनत्व सौ प्रति वर्ग किलोमीटर में कम पाया जाता है 2011 के अनुसार देखिए भी कम पाया गया, जिसमें क्या है कि राजस्थान में कौन से जिले जनसंख्या घनत्व सौ प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर से कम पाया गया है, वो कौन कौन से जिले हैं जिनमें क्या है सौ से भी कम घनत्व है। तो देखिए पहले जैसलमेर में सत्रह है, ये भी सत्रह है, ये भी सत्रह है, ये भी सत्रह है। अब आगे देखिए भी कौन सा उत्तर होगा इसका आंसर। देखो पहले में जैसलमेर, दूसरे में जैसलमेर, फिर जैसलमेर, फिर जैसलमेर, ठीक है, तीनों में जैसलमेर आ गया तो अब दूसरे तक याद होना चाहिए। पहला तो आपको पता है कम किसमें है, एक जैसलमेर में है। दूसरा हम बात करेंगे तो दूसरा हो जाएगा अभी हमारा बाड़मेर और तीसरा बीकानेर है, ठीक है, तो ये उत्तर होगा चार नंबर। राजस्थान की निम्न में से कौन सी फसल मावठ से लाभान्वित नहीं होती है? ये प्रश्न आता ही आता है, पक्का एक प्रश्न आएगा भी, ऐसा आता है और कंफ्यूज करता है। पहला ऑप्शन आपको गेहूं मिलता ही मिलता है, इसका आंसर होता है चार नंबर। गेहूं है, चना है, सरसों है। 89 नंबर प्रश्न का चार नंबर। कौन सी फसल माउट से लाभान्वित नहीं होती है? तो कपास नहीं होती है। कपास किस प्रकार की फसल है? खरीफ की फसल है, लेकिन मावठ आती है सर्दियों के अंदर, सर्दियों में गेहूं, चना, सरसों बोया जाता है और पहला ही ऑप्शन अपना गेहूं हो जाता है। निम्न में से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए गुटों को उत्तर चुनिए भी। देखिए भी ये थोड़े महल दिए हुए हैं। सोनी जी की नसियां कहाँ पे अभी? लोहागढ़ किला कहाँ पे है? चंद्रमहल कहाँ पे है? जूनागढ़ कहाँ पे है? सोनी जी की नसियां हैं कहाँ पे अभी? सोनी जी की नसियां, इसका आंसर की हम बात करेंगे तो जो लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में है, जूनागढ़ किला बीकानेर में है, चंद्रमहल जयपुर में है, सोनी जी की नसिया अजमेर के अंदर है। तो देख लो भाई आंसर, पहले का सोनी जी की नसियां अजमेर के अंदर है, तो ए का हो जाएगा तीन। देखो किसमें अभी तीन में और चार में ए है, ठीक है, पहले तो दोनों सही, इसको तो कट कर देते हैं। अब हम बात करते हैं लोहागढ़ किला है भरतपुर में, बी का एक होगा अभी, बी का एक।
एक मिनट रुक जाइए, इसका आंसर की बात करेंगे, साठ नंबर बात करें तो ये सोनी जी की नसियाँ ए का तीन सही है, फिर बी का एक, हाँ ये रहा भाई चार नंबर, ये तो कट है ही, ये हो जाएगा अभी, ठीक है। विद्यालय प्रबंधन के लिए निम्नलिखित में से सिद्धांतों में कौन सा सेट समूह है सबसे अधिक उपयुक्त माना जाता है अभी सिद्धांत, ठीक है। तो देखिए भी इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, तो कौन सा हो जाएगा इसके अंदर, इसमें हो जाएगा अभी सहयोग, समानता, लचीलापन और साझा उत्तरदायित्व, ये सबसे उपयुक्त माना है अभी इन्होंने। आगे देखिए भी, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य शैक्षिक प्रबंधन से संबंधित है अभी? विद्यालय संगठन, गतिविधियों की योजना, प्रणाली तंत्र, नियंत्रण और सभी विकल्प सही है। ये सभी विकल्प सही होंगे। गतिविधियों योजना बनानी पड़ेगी, विद्यालय संगठन में रहना पड़ेगा और प्रणाली व नियंत्रण तैयार करने पड़ेंगे। सर्व शिक्षा अभियान पक्का एक प्रश्न आता ही आता है अभी। सर्व शिक्षा अभियान के लक्ष्यों के अनुसार छह से चौदह आयु वर्ग के सभी बालकों के लिए प्रारंभिक शिक्षा किस वर्ष तक उपलब्ध हो जानी चाहिए? सर्व शिक्षा अभियान के तहत जो छह से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के बालक है उनके लिए जो प्रारंभिक शिक्षा है वो किस वर्ष तक उपलब्ध है हो जानी चाहिए? 2010 तक। शैक्षिक संस्थाओं की दीर्घकालीन निर्णय योजना का सर्वाधिक प्रभावी उपागम या अप्रोच निम्नलिखित में से आधारित होना चाहिए। देखो सारा ही डाल दिया इन्होंने, पूरा टॉपिक डाल दिया इसके अंदर, और पढ़ते जाओ करते जाओ, ठीक है। तो आरपीएससी का ये एक तगड़ा है कि पूरा टॉपिक डाल देते हैं एक प्रश्न में, बस बैठे बैठे आराम से करो। चौसठ नंबर का उत्तर होगा भी दो। देखते हैं भी दो में क्या है, एक तीन चार पाँच, दो नंबर छोड़ देंगे भी। स्पष्ट और साझा सृष्टि है भी इसके अंदर सर्वाधिक प्रभावी उपा, उपागम। फिर हम बात करेंगे उपयुक्त प्रक्रिया का उपयोग। फिर हम बात करेंगे इसके अंदर पांच नंबर परिपक्व टीम का उपयोग। फिर हम बात करेंगे परिणामों के प्रति स्पष्ट प्रतिबद्धता। चार नंबर उत्तर होगा अभी इसका, चार नंबर उत्तर, ठीक है। आगे फिर देखो एक पूरा ही डाल दिया इसने। वार्षिक प्रक्रिया के लिए शैक्षिक सूचना प्रणाली प्रबंधन सही चक्कर है। देखो छोटा सा टॉपिक है और बार बार प्रश्न देते जा रहे हैं, जितने छोटे प्रश्न बन रहे थे वो तो डाल दिए, लेकिन अब क्या कर रहे हैं पूरा टॉपिक ही डाल रहे हैं कि इसने टॉपिक पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। शैक्षिक सूचना प्रणाली प्रबंधन का सही चक्कर बताना है। अब देख लो चक्कर में डाल दिया अभी। पैंसठ नंबर का उत्तर होगा चार, सही उत्तर होगा ये। क्या है देख लेते हैं। आंकड़ों का आंकड़ों का एकत्रीकरण, फिर आंकड़ों की प्रक्रिया, आंकड़ों का विश्लेषण, आंकड़ों का लेखन, इस प्रकार करना है। पूछा क्या इसने, इसने पूछा कि शैक्षिक सूचना प्रणाली प्रबंधन का सही चक्कर, यानी शैक्षिक सूचना प्रणाली करनी है तो जो वार्षिक तैयार करना है वो कैसे।
सबसे पहले भी आंकड़ों का एकत्रित करना है, फिर उसकी प्रक्रिया, फिर उसके बाद में विश्लेषण करना है, फिर आंकड़ों का लेखन करना है। अब देखो फिर ये बड़े बड़े प्रश्न सारे डाल दिए। विद्यालय मानचित्रण के लिए उपयोग की जाने वाली प्रविधियों और प्रक्रियाओं में निम्नलिखित में से कौन सा कार्य सम्मिलित नहीं है? इनमें से कौन सा कार्य सम्मिलित नहीं है? तो देखिए विद्यालय की स्थानीय स्तर की मांगों की योजना बनाना ये सही है, नीति निर्माण योजना पर किए गए निर्णयों को सहारा लेना ये भी सही है, देना। एक शिक्षा प्रणाली का विश्लेषण करना ये भी गलत है। संसाधन निर्धारण और विद्यालय विकास की भविष्य की प्राथमिकताएं वह तैयार करना ये सही है, ये सही है, ये सही है। तीन नंबर गलत हो जाएगा प्रश्न नंबर छियासठ का। ठीक है, देख लो भी ये सारे प्रश्न डाल दिए उन्होंने। सीटीई अध्यापक शिक्षा महाविद्यालय के कार्यक्रमों में निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? देखो यही ये प्रश्न है, सारे सम्मिलित नहीं है अभी। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? चार नंबर हो जाएगा अभी। अध्यापक शिक्षा के लिए सेवा शर्तें ये इसमें सम्मिलित नहीं है। आगे बात करते हैं भी देखो अड़सठ नंबर प्रश्न, ई गवर्नेंस सेवाओं के लिए सुविधाजनक, प्रभावी और पारदर्शी तरीके से आईसीटी सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का प्रयोग है, अनुप्रयोग है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्ष्य टारगेट समूह सम्मिलित करेगा? तो इसका आंसर होगा भी उपयुक्त सभी, एक तो सरकार, नागरिक और व्यापार लाभार्थी समूह है। फिर देखिए भी एड्यूसेट सर्वप्रथम कौन से महावर्ष में प्रक्षेपित किया गया? ये भाई कक्षा छह की बुक है, एनसीईआरटी कक्षा छह की बुक है, वहां पे दिया हुआ अभी एड्यूसेट। एड्यूसेट कब प्रक्षेपित किया गया? इसका आंसर तो वैसे गलत है, लेकिन मैं तो इसकी हम बात करें एड्यूसेट जो है सर्वप्रथम हम बात करें एड्यूसेट सर्वप्रथम कौन से माह व वर्ष में प्रक्षेपित किया गया, तो इसमें ये बिल्कुल गलत है। देखिए हम डाटा के अनुसार हम बात करें कि भारत का प्रथम जो कृत्रिम उपग्रह माने एड्यूसेट जो एनसीईआरटी बुक में दिए हुए हैं, जिसे इनसेट है या हम कह सकते हैं आईआरएस है, तो इस एड्यूसेट की हम बात करें जो बालकों के लिए शिक्षा का शिक्षा को बचाना मुख्य उद्देश्य था इसका, उसके बारे में देखें तो E D U S A T EDUSAT हम बात करें तो ये 20 सितंबर 2004 को जो है ये अपना अंतरिक्ष केंद्र था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र हरिकोटा से इसको प्रक्षेपित किया गया था। ये भी याद कर लेना 2004 से अगर आपसे पूछा जाए, ठीक है, तो इसका आंसर 20 सितंबर 2004 होगा अगर एड्यूसेट ये पूछा है तो, ठीक है। भारत स्काउट्स एवं गाइड्स का राष्ट्रीय मुख्यालय स्थित कहाँ पे है? तो भी इसका मुख्यालय दिल्ली के अंदर। कहाँ पे? दिल्ली के अंदर। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के जी बी वी का प्रारंभ, पक्का एक प्रश्न आता ही आता है, 2011 से लगा हुआ मैं पढ़ाने के लिए और पक्का एक प्रश्न आ रहा ही आ रहा है बार बार, तो 2004 से, ठीक है।
निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्राप्त प्रवेश प्राप्त कोई बालक प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार है होगा भी। कब होगा भी निःशुल्क शिक्षा का? तो प्रश्न नंबर हमारा है बहत्तर, इसका आंसर होगा दो नंबर, सभी प्रकार के विद्यालयों में चौदह वर्ष तक, ठीक है। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में वर्णित समुचित सरकार के कर्तव्यों के अनुसार केंद्रीय सरकार का उत्तरदायी होगा। केंद्रीय सरकार का उत्तरदायी होगा तो वो होगा शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए मानकों को विकसित व लागू करना, इसका आंसर होगा। आगे देखिए, निःशुल्क व अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार अध्यापकों द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी पूरा नहीं किया जाना है? तो कौन सा नहीं किया जाना है? शैक्षिक कैलेंडर पंचांग का विनिश्चय करना। आगे देखिए, लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल स्थित नहीं है? तो पंजाब के अंदर, हिमाचल में है, राजस्थान में है और कर्नाटक के अंदर है। तो ये आज के टॉप पचहत्तर क्वेश्चन थे जो फर्स्ट ग्रेड 2018 Group -B के अंदर पूछे गए थे। आपने भी विश्लेषण किया, मैंने भी विश्लेषण विश्लेषण किया और आप देख सकते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न इससे पूछे जा रहे हैं, जीके के किस प्रकार के प्रश्न। देखिए जो हिस्ट्री के प्रश्न है ना वो बार बार पूछे गए हैं। अब इसमें जो एमसीक्यू क्वेश्चन बने हैं उनका तथ्य लिख लीजिए, मैं कहता हूँ एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। जो भी तथ्य के अंदर दिए हुए ना, ऑप्शन के अंदर दिए हुए चार ऑप्शन है, चार ऑप्शनों का रिवाइज कर लीजिए अच्छे तरीके से। बाकी ये प्रश्न पढ़ लो, हो सकता है दोबारा रिपीट हो जाए सेम के सेम, ठीक है। तो जय हिंद जय भारत दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में। अगला हम ग्रुप सी लेकर आएंगे, स्कूल शिक्षा विभाग का पेपर हमारा लास्ट होगा, उसके बाद में हम संस्कृत शिक्षा विभाग के तीन पेपर और कंप्लीट कर लेंगे। तो डेली चलता रहेगा फर्स्ट ग्रेड का। जय हिंद जय भारत दोस्तों।